नमस्कार friends, welcome to Paper Hacker YouTube channel. आज हम लोग देखेंगे Geography. Geography का एमसीक्यू क्वेश्चन देखेंगे बच्चों। पिछले वीडियो में हमने एक से तीस तक क्वेश्चन करा चुके हैं Geography के। एक से तीस तक ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन हो चुके हैं बच्चों। कैसे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन मैं करा चुका हूँ, ठीक है बच्चों। तो आज फिर से देखेंगे हम लोग थर्टी क्वेश्चन से Geography का, ठीक है। तीस तक क्वेश्चन मैं करा चुका हूँ और इसका PDF फाइल डिस्क्रिप्शन बॉक्स नीचे दिया हुआ है, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो बहुत सारे यूनिवर्सिटी में क्वेश्चन ऐसे पूछे जा रहे हैं और ये सब वीवीआई क्वेश्चन है, ठीक है। वीवीआई क्वेश्चंस हम कराएंगे आप लोग को, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि अदर फ्रेंड्स भी आपके इस चैनल के माध्यम से वो लोग स्टडी कर लेंगे, ठीक है। तो चलते हैं क्वेश्चन की ओर, देखते हैं क्वेश्चन क्या क्या रहा है। क्वेश्चन समझना जो है ज़रूरी होता है, तभी हम आंसर दे पाएंगे, ठीक है। तो पिछले वीडियो जो बनाए हुए हैं हमने, उनको भी आप लोग देख लीजिएगा, तभी नेक्स्ट अगला समझ में आएगा। बेसिक देखिएगा तभी आगे का समझ में आएगा, अगर बेसिक नहीं देखिएगा तो आगे उतना नहीं समझ में आएगा। इसलिए मैं ये बोल रहा हूँ कि पिछले वीडियो को आपको देखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है बच्चों। तो चलते हैं फटाफट क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। तीस नंबर क्वेश्चन क्या है बच्चों, वातावरण की तुलना, क्या वातावरण की तुलना में मानव की शक्तियां प्राय महत्वहीन और अप्रभावी हैं। इस विचारधारा के पोषक विद्वानों को क्या कहा जाता है? इस विचारधारा के पोषक विद्वानों को क्या कहा जाता है? यही कह रहा है ना कि वातावरण की तुलना मानव की शक्तियां प्राय महत्वहीन, ठीक है, और अप्रभावी रही है। इस विचारधारा के पोषक विद्वानों को क्या कहा जाता है? नियतिवाद वादी, संभववादी, नवनियतिवाद और नव संभववादी। बताइए बच्चों क्या होगा? तीस नंबर क्वेश्चन का जो मैं करा चुका हूँ, फिर से बताता हूँ। ये देखिए, और नंबर ऑप्शन नियतिवादी होगा। इस विचारधारा को क्या कहा जाता है? नियतिवादी। चलते हैं आगे, देखते हैं इकतीस नंबर क्वेश्चन, किस विचारधारा के अनुसार मानव प्रकृति का दास है? क्या है? मानव प्रकृति का दास है।
संभववाद, नियतिवाद, मानव नियतिवादी और नव संभववाद। ठीक है, संभववाद, नियतिवाद, मानव नियतिवाद और नव संभववाद। तो क्या होगा बताइए? इकतीस नंबर का होगा बच्चों ये नियतिवाद। क्या होगा? मानव प्रकृति का दास है। कौन बोला? नियतिवाद। चलते हैं आगे देखते हैं। इसी तरह बत्तीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा? बत्तीस नंबर देखिए, ध्यान दीजिएगा। किस लेखक ने अपनी पुस्तक इंग्लैंड में सभ्यता का विकास में मनुष्य तथा वातावरण का घनिष्ठ संबंध बतलाया है? क्या बतलाया है? मनुष्य और वातावरण का घनिष्ठता संबंध बताया है। तो मनुष्य और वातावरण जो है उसका बहुत ही घनिष्ठ संबंध है, बहुत ही जटिल संबंध है। वो कौन लेखक थे? क्या पूछ रहा है? लेखक का उसका नाम पूछ रहा है। देखिए यहाँ बकल, हैकल, चैल्डियन, डिमोलियन, डिमोलिन्स। क्या होगा? बकल होगा, हैकल होगा, चैल्डियन होगा, डिमोलिस होगा। क्या होगा बच्चों बता सकते हैं? तो बत्तीस नंबर का जो हो जाएगा बच्चों वो हो जाएगा बकल। क्या होगा? बकल। ऐसा बोले हैं कि मनुष्य तथा वातावरण का जटिल घनिष्ठ संबंध है। क्या बोले हैं? मनुष्य और वातावरण का जटिल संबंध। आगे देखते हैं thirty three number, Hippocrates, Strabo, Bodin, Ritter, Humboldt किस विचारधारा के पोषक हैं? कौन कौन? हिपोक्रेटिस, स्ट्रेबो, बोदिन, रीटर और हम्बोल्ट ये किस विचारधारा को फॉलो करते हैं? कौन सी वो विचारधारा? ऑप्शन देखिए, नियतिवाद, संभववाद की, नौ निश्चयवाद का, नौ संभववाद। बताइए क्या होगा? तो इसका हो जाएगा बच्चों क्या? नियतिवाद का, नियतिवाद का। ठीक है, नियतिवादी होगा। क्लियर? चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट। देखिए ध्यान दीजिए, किस नियतिवादी के अनुसार प्रकृति का मानव पर निरंतर तथा निश्चयात्मक प्रभाव पड़ता है, किंतु इस कार्य में प्रकृति मानव की भांति शोरगुल नहीं मचाती, वरन वह मूक रहती है। क्या रहती है? वो कौन सी नियतिवादी है जिसके अनुसार प्रकृति का मानव पर निरंतर तथा निश्चयवाद प्रभाव पड़ता है, किंतु ये होता है कि इस कार्य में प्रकृति मानव की भांति जो है शोरगुल नहीं मचाती है, वरन वह मूक दर्शक बनी रहती है, मूक बनी रहती है। कौन बोले? रैटजेल, सैंपल, किरचॉफ, हीगेल। बता सकते हैं? ठीक, चौंतीस नंबर का क्या होगा बच्चों? ये बोले थे सैंपल। कौन बोले थे? सैंपल। ध्यान दीजिएगा। आगे देखिए, इसी तरह देखते हैं पैंतीस नंबर क्वेश्चन, किस विचारधारा के समर्थक, सबका विचारधारा अब यहाँ प्रदर्शित कर रहा है, वातावरण के नियंत्रण को स्वीकार नहीं करते। वातावरण के नियंत्रण को स्वीकार, एक्सेप्ट नहीं करते, ये एक्सेप्ट नहीं करते, ठीक है। वे मानवता की दक्षता तथा क्षमता को स्वीकार करते हैं। क्या करते हैं? वातावरण के नियंत्रण को स्वीकार नहीं करते, मानव की दक्षता और उसकी क्षमता को स्वीकार करते हैं, कैपेसिटी को, उसकी कैपेसिटी और दक्षता को स्वीकार, एक्सेप्ट करते हैं। ये कौन है? देखिए यहाँ, निश्चयवाद, नौ निश्चयवाद, संभववाद, नौ संभववाद। बताइए कौन है, बता सकते हैं कोई? चलिए कुछ टाइमिंग देते हैं हम आपको, बताइए कौन है। पैंतीस नंबर का क्या होगा? इसका हो जाएगा बच्चों सौ नंबर। संभववाद जो है ये इस विचारधारा और क्षमता को स्वीकार करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं। क्लियर? नेक्स्ट चलिए आगे देखते हैं, ध्यान दीजिए। छत्तीस नंबर, भौतिक पर्यावरण का अंग है। क्या है? भौतिक पर्यावरण का अंग है। कौन है? वन है, पक्षी है, पर्वत है, मानव है। बताइए छत्तीस नंबर का क्या होगा? ये जो होगा बच्चों, मानव जो है भौतिक पर्यावरण का एक अंग है, एक पार्ट है, मानव भौतिक पर्यावरण का। क्लियर? आगे देखिए सैंतीस नंबर, संभववादी विचारधारा। क्या? संभववादी विचारधारा का जनक माना जाता है। संभववादी विचारधारा का जनक किसे माना जाता है? ठीक है, ब्लॉश को, लॉ फेवरे को, रेटजेल को, कार्ल रिटर को। किसे माना जाता है बच्चों बताइए? तो सैंतीस का हो जाएगा बच्चों ब नंबर, ला फेवरे को जो है माना जाता है संभववादी विचारधारा का जनक। क्लियर? देखिए इसी तरह अड़तीस नंबर, निश्चयवादी विचारधारा को नहीं कहा जाता है। निश्चयवादी विचारधारा को नहीं कहा जाता है। क्या नहीं कहा जाता है बोलिए? सापेक्षवाद, पर्यावरणवाद, प्रकृतिवाद, नियतिवाद। क्या नहीं कहा जाता है बच्चों? अड़तीस का क्या होगा? अड़तीस का होगा बच्चों सापेक्षवाद।
निश्चयवादी विचारधारा को जो है नहीं कहा जाता है क्या? सापेक्षवाद। सापेक्षवाद जो है निश्चयवाद विचारधारा को नहीं कहा जाता। क्लियर? चलिए आगे देखते हैं फटाफट। उनतालीस नंबर क्वेश्चन, उनतालीस नंबर देखिए बच्चों, ध्यान दीजिए। उनतालीस नंबर क्या कह रहा है? प्राकृतिक पर्यावरण का अंग नहीं है। प्राकृतिक पर्यावरण का अंग नहीं है। कौन नहीं है? देखिए, जंतु, खेत, वन, झील। प्राकृतिक पर्यावरण का अंग नहीं है। कौन नहीं है बताइए? इजी तो है, बता सकते हैं। ये जो हो जाएगा, खेत जो है प्राकृतिक पर्यावरण का अंग नहीं है, और जंतु, वन, झील ये सभी प्राकृतिक पर्यावरण के क्या हैं? अंग हैं। क्लियर? नेक्स्ट, प्राकृतिक पर्यावरण को सर्वशक्तिमान मानने वाली विचारधारा है। प्राकृतिक पर्यावरण को सर्वशक्तिमान मानने वाली विचारधारा है, क्या है? संभववाद है, नवनियतिवाद है, निश्चयवाद है, कृतिवाद है। बताइए, प्राकृतिक पर्यावरण को सर्वशक्तिमान मानने वाली विचारधारा कौन है? बताइए बच्चों। तो ये हो जाएगा बच्चों निश्चयवाद। निश्चयवाद जो है प्राकृतिक पर्यावरण को सर्वशक्तिमान मानने वाली विचारधारा है। क्लियर? आगे देखिए, ध्यान दीजिए, इकतालीस नंबर क्वेश्चन। इकतालीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है बच्चों? वन क्षेत्र पर्यावरण के किस वर्ग में सम्मिलित है? वन क्षेत्र जो है पर्यावरण के किस वर्ग में सम्मिलित है, वह कौन सा वर्ग है? क्लियर? आर्थिक पर्यावरण, जैविक पर्यावरण, सांस्कृतिक पर्यावरण, भौतिक पर्यावरण। बताइए, बताइए। तो ये हो जाएगा बच्चों, क्या हो जाएगा बताइए? फोर्टी वन का क्या होगा? टाइमिंग देते हैं आपको, बताइए। तो ये क्या हो जाएगा बच्चों? जैविक पर्यावरण जो है इसका आंसर हो जाएगा। वन क्षेत्र पर्यावरण जो है जैविक पर्यावरण में सम्मिलित, इस वर्ग में सम्मिलित नहीं होता है। क्लियर? आगे देखिए फोर्टी टू नंबर, निश्चयवादी विचारकों को कहा जाता है। निश्चयवादी विचारकों को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? ब्यूरोक्रेट, जियोक्रेट, थियोक्रेट और ये सभी।
निश्चयवादी विचारक जो हैं, निश्चयवादी, जो निश्चयवादी मानते हैं उनको क्या कहा जाता है, यही तो पूछ रहा है। तो उनको जियोक्रेट कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चों? जियोक्रेट। क्लियर। आगे देखिए 43 नंबर, निश्चयवादी विचारधारा के समर्थक रहे हैं। निश्चयवादी विचारधारा के समर्थक रहे हैं, कौन रहे हैं? यही ना है, ला फेवरे, हम्बोल्ट, ब्लॉश, रेटजेल। निश्चयवादी विचारधारा के समर्थक कौन रहे हैं, यही ना है। तो बताइए कौन रहे हैं? तो ये रहे हैं बच्चों हम्बोल्ट जो है निश्चयवादी विचारधारा के समर्थक रहे हैं, सपोर्टर रहे हैं। कौन? हम्बोल्ट। क्लियर। आगे देखिए, ध्यान दीजिए 44 नंबर, 44 नंबर, 44 नंबर ये है बच्चों कि निश्चयवादी विचारधारा है। क्या है? निश्चयवादी विचारधारा क्या है? यही है ना, जर्मन विचारधारा, ब्रिटिश विचारधारा, जापानी विचारधारा, तुर्की विचारधारा। बताइए निश्चयवादी विचारधारा जो है वो क्या है? 44 नंबर का जो हो जाएगा बच्चों वो जर्मन विचारधारा। क्या हो जाएगा? जर्मन विचारधारा के अनुसार जो है निश्चयवादी विचारधारा को माना जाता है। क्लियर। आगे देखिए 45 नंबर, इसी तरह सामाजिक पर्यावरण किस वर्ग में सम्मिलित है? क्या है? सामाजिक पर्यावरण जो है वह कौन से वर्ग में सम्मिलित है, वह वर्ग कौन सा है? क्लियर। देखिए यहाँ जैविक पर्यावरण, सांस्कृतिक पर्यावरण, भौतिक पर्यावरण, ये सभी। बताइए 45 का क्या होगा बच्चों? तो ये जो हो जाएगा बच्चों सांस्कृतिक पर्यावरण जो है क्या है, सामाजिक पर्यावरण के इस वर्ग में सम्मिलित है। कौन सा वर्ग? सांस्कृतिक पर्यावरण। क्लियर। आगे देखिए, ध्यान दीजिए 46 नंबर, 46 नंबर, 46 नंबर क्या कह रहा है बच्चों? ये देखिए 46 नंबर ये क्वेश्चन है कि किसने निकट संभववाद, किसने निकट संभववाद के रूप में नव निश्चयवाद का समर्थन किया? निकट संभववाद के रूप में नव निश्चयवाद का समर्थन किया, वो कौन था, यही पूछ रहा है ना। तो अ नंबर है रैटजेल, स्पेट, ब्लॉश, ला फेब्रे। बताइए निकट संभववाद को नव निश्चयवाद का समर्थन कौन किया था?
हैं? तो ये हो जाएगा बच्चों, स्पेट जो है बोले थे ऐसा, नव निश्चयवाद का समर्थन किए थे कौन? स्पेट। क्लियर? 47 किसने उन्नीस सौ इक्यावन में प्रकाशित लेख निश्चयवाद की आवश्यकता में निश्चयवाद को टेलर को भांति नए ढंग से प्रस्तुत करने का प्रयास किसने किया? निश्चयवाद को टेलर की भांति नए ढंग से प्रस्तुत करने का प्रयास वह किसने किया था? ऐसा यही कह रहा है ना, तो बताइए किसने किया था, कोई बता सकते हैं? चलिए ऑप्शन की ओर चलते हैं। ऑप्शन क्या कह रहा है? ली फेवरे, रेटजेल, मार्टिन, ब्लश। तो ये जो हो जाएगा बच्चों क्या हो जाएगा, क्या होगा? मार्टिन। क्या होगा? मार्टिन जो है ऐसा बोले थे। क्लियर? नेक्स्ट आगे देखते हैं, आगे तरफ क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 48 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान दीजिएगा। किस अमेरिकी भूगोलवेत्ता को, किस अमेरिकी भूगोलवेत्ता को, ठीक है, किस अमेरिकी वो भूगोलवेत्ता कौन था जिसको जो है क्या बोलते हैं, नव निश्चयवाद का प्रणेता माना जाता है। नव निश्चयवाद का क्या माना जाता है? प्रणेता माना जाता है। वह कौन सा अमेरिकी भूगोलवेत्ता था जिसको जो है नव निश्चयवाद का प्रणेता माना जाता है? वह कौन सा अमेरिकी भूगोलवेत्ता था, यही है ना? तो जी टेथम, हेटनर, ग्रिफिथ टेलर और रॉक्सबी। वह कौन सा अमेरिकी भूगोलवेत्ता था बच्चों, क्या होगा बताइए, कोई जानते हैं तो। तो ये जो हो जाएगा बच्चों, ग्रिफिथ टेलर जो है वही अमेरिकी भूगोलवेत्ता था जो नव निश्चयवाद को प्रणेता माना था। क्लियर? आगे चलिए 49 नंबर इसी तरह बीसवीं सदी में, बीसवीं सदी में भूगोल और ऑस्ट्रेलिया किसकी पुस्तकें हैं? कौन कौन? भूगोल और ऑस्ट्रेलिया, ठीक, किसकी पुस्तकें हैं पूछ रहा है, वो किसकी पुस्तकें? फ्लूवर की, ग्रिफिथ टेलर की, हेटनर की, ब्लॉश की, बताइए किसकी पुस्तकें हैं? तो ये जो हो जाएगा बच्चों उनचास का हो जाएगा आपको ग्रिफिथ टेलर की ये पुस्तकें हैं, भूगोल और ऑस्ट्रेलिया। किसकी? ग्रिफिथ टेलर की। साथ साथ में आपको लर्न होते चलेगा, ठीक, अलग से नहीं देखना पड़ेगा, न लर्न करना पड़ेगा, ठीक है। तो भूगोल और ऑस्ट्रेलिया किसकी पुस्तकें हैं? ग्रिफिथ टेलर की। एक क्वेश्चन को मैं दो दो तीन तीन बार रिपीट करता हूँ, ठीक। तो इस तरह जो है लर्न हो जाना चाहिए आप लोग, उम्मीद करते हैं, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, पचास नंबर क्वेश्चन जो है बच्चों, पर्यावरण निश्चयवाद के विपरीत संभववाद भौगोलिक स्थितियों के उपरांत भी मनुष्य को वैकल्पिक व्यवहार प्रतिरूप के चयन की स्वतंत्रता पर जोर देता है। किसका कथन है? फिर से रिपीट करते हैं, पर्यावरण निश्चयवाद के विपरीत, ठीक है, संभववाद भौगोलिक स्थितियों के उपरांत भी मनुष्य को वैकल्पिक व्यवहार प्रतिरूप के चयन की स्वतंत्रता पर जोर देता है। किसका कथन है? यह कथन किसका है बच्चों? यही है ना। तो ब्लॉश की, रैटजेल की, ली फेवरे की, हैगेट की, किसका कथन है बताइए? तो पचास नंबर का हो जाएगा बच्चों जो है ये जो है हैगेट के कथन है। किसका कथन है? हैगेट का। क्लियर। इक्यावन देखिए, Geography and the social sciences, geography and the social sciences किसकी रचना है? किसकी रचना है? Geography and the social sciences ये किसकी रचना है? यही है ना। ब्लॉश की, ली फ्रेब फेब्वरे की, ईसा बोमेन की, रैटजेल की। Geography and the social sciences किसकी रचना है? तो इक्यावन का जो हो जाएगा बच्चों ये हो जाएगा क्या? ईसा बोमेन की। ईसा बोमेन की जो है geography and the social sciences इन्हीं की रचना है, ईसा बोमेन की। क्लियर। आगे देखिए, ध्यान दीजिए, the pioneer fring, the pioneer fring किसकी रचना है? पॉइनर फ्रिंग पूछ रहा है बच्चों, किसकी रचना है? यही है ना, पॉइनर फ्रिंग किसकी रचना है? ब्रून्स की, ईसा बोमेन की, ब्लॉच की, ली फेब्रवे की। बताइए 52 का क्या होगा? ये जो हो जाएगा बच्चों इसका ईसा बोमेन की रचना है। किसकी रचना है? ईसा बोमेन की। क्लियर। आगे देखिए 53 number, the geography of hunger, क्या? द Geography ऑफ हंगर किसकी रचना है? Geography ऑफ हंगर जो है यह किसकी रचना है? ठीक है, ली फेब्रे की, ब्लॉश की, ब्रून्स की, के केस्ट्रो की, किसकी रचना है Geography ऑफ हंगर? बताइए। तो ये जो हो जाएगा बच्चों तिरपन का जो हो जाएगा क्या होगा? ये होगा कि ये केस्ट्रो की रचना है। तो Geography ऑफ हंगर किसकी रचना है? केस्ट्रो की। केस्ट्रो, देखिए ध्यान दीजिए।
केस्ट्रो की रचना है। ठीक है, लर्न हो गया। देखिए ध्यान दीजिए, अगला देखिए 54 नंबर, फिजिकल Geography, क्या फिजिकल Geography किसकी रचना है? ठीक, तो देखिए किसकी रचना है, ब्लॉश की, ली फ्रेबवरे की, ठीक, कॉन्ट की, ब्रून्स की। बताइए किसकी रचना फिजिकल Geography? तो ये जो हो जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा कॉन्ट की रचना। फिजिकल Geography जो है किसकी रचना है? कॉन्ट। क्लियर। चलिए आगे देखते हैं पचपन number, on airs waters and places, on airs waters and places किसकी रचना है? ठीक है, ऑन एयर वाटर और प्लेसेस, हवा पानी और स्थान, यही कह रहा है ना, क्या कह रहा है? हवा पानी और स्थान किसकी रचना है? कॉन्ट की, ब्लॉश की, रैटजेल की, हिपोक्रेटस की। बताइए पचपन का जो हो जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा, ये जो है हिपोक्रेटस की रचना है। एयर वाटर और प्लेस हिपोक्रेटस, याद कर लीजिए। देखिए इसी तरह छप्पन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन छप्पन, रैटजेल के चिंतन, क्या रैटजेल के चिंतन को मूर्त रूप देने व उसकी आदर्श व्याख्या करने का श्रेय किसको दिया जाता है? मूर्त रूप देने व उसकी आदर्श व्याख्या करने का श्रेय किसको दिया जाता है, वह कौन है? ठीक है, ब्लॉस है, ब्रून्स है, कुमारी सेम्पल है, कॉन्ट है, कौन है बताइए? तो जो हो जाएगा बच्चों छप्पन का जो है ये कुमारी सेम्पल जो है, ये जो है उसकी आदर्श व्याख्या करने का श्रेय कुमारी सेम्पल को दिया जाता है। क्लियर। चलिए आगे देखते हैं संतावन नंबर, 1930 में, 1930 में प्रकाशित लेख, 1930 में प्रकाशित लेख भूगोल का क्षेत्र, ठीक है, एवं उद्देश्य किससे संबंधित है? 1930 में जो प्रकाशित हुए हैं लेख और उसका भूगोल का क्षेत्र, एरिया, एरिया एवं उद्देश्य, टारगेट ये किससे संबंधित है? यही कह रहा है ना, किससे रिलेशन है इनका। ठीक, देखिए यहाँ किससे रिलेशन है, फ्लूअर से, रॉक्सबी से, ब्लॉश से, ब्रुन्स। बताइए किससे, बताइए। संतावन नंबर का जो क्वेश्चन है वो किससे है? तो इनका संबंध जो है बच्चों रॉक्सबी से है। किससे है? रॉक्सबी। क्लियर, रॉक्सबी। नेक्स्ट आगे देखिए, अंठावन नंबर, अंठावन नंबर, प्रकृति पर न तो विजय की भावना होनी चाहिए। क्या प्रकृति पर विजय की भावना नहीं होनी चाहिए और न ही उसके समर्पण की, वरन प्रकृति के साथ सहयोग की भावना होनी चाहिए। किसका कथन? विजय की भावना नहीं होनी चाहिए, वरन क्या होना चाहिए? हेल्पफुल की भावना होनी चाहिए प्रकृति के साथ। कौन बोले थे ऐसा? चलते हैं ऑप्शन की ओर, देखते हैं कौन बोले थे। Bruns, G Tatham, Lefebvre, Bloch. बताइए बच्चों, पढ़े हैं ना आप थ्योरी, तो बताइए कौन बोले थे? तो ये जो बोले थे बच्चों, जी टेथम के द्वारा ऐसा बोला गया था। किसके द्वारा बोला गया था? जी टेथम। क्लियर? आगे देखिए उनसठ, संभववाद, निश्चयवाद एवं संभववाद के बीच की समन्वय स्थिति है। क्या है? उनके बीच की एक समन्वय स्थिति है जो कि विशिष्ट स्थिति या पर्यावरण में भौगोलिक व्यवहार के वैकल्पिक प्रतिरूपों की विभिन्न संभावनाएं प्रदान करती हैं। किसका कथन है? फिर से रिपीट करेंगे इस क्वेश्चन को, थोड़ी सी लंबी है तो फिर से रिपीट करके समझ के और तब इसको करेंगे हम, ठीक है। देखिए ध्यान दीजिए, संभववाद, निश्चयवाद एवं संभववाद के बीच की समन्वय स्थिति। संभववाद, निश्चयवाद एवं संभववाद के बीच की निश्चय स्थिति जो कि विशिष्ट स्थिति या पर्यावरण में भौगोलिक व्यवहार उत्पन्न करती है। ये प्रतिरूपों की विभिन्न संभावनाएं प्रदान करती है। प्रतिरूपों की क्या करती है बच्चों? विभिन्न संभावनाएं उत्पन्न करती है। किसका कथन है ये? जो कथन है ये किसका है, यही पूछ रहा। ठीक, तो यहां देखेंगे हम, ब्लॉश का है, रैटजेल का है, हेगेट का है, ब्रुन्स का है। बताइए किसका कथन है, कोई बताएंगे? तो ये जो है बच्चों उनसठ नंबर जो है ये किसका कथन है? हेगेट का है। हेगेट ने ऐसा बोला था। ये जो बोले थे कथन, ये हेगेट बोले थे। चलते हैं आगे देखते हैं साठ नंबर।
साठ नंबर देखिए बच्चों क्या कह रहा है, ध्यान दीजिएगा। मानव तथा उसके कार्य, क्या कह रहा है? मानव और उसके ह्यूमन एंड वर्क, मानव और उसके साथ उसके काम, किसका ग्रंथ है, वो कौन ग्रंथ लिखे हैं, लेखक का नाम बताना है, राइटर का। तो देखिए यहाँ ब्लॉश, हर्बर्टसन, ब्रून्स, रेटजेल, बताइए क्या होगा? तो ये जो हो जाएगा बच्चों, हर्बर्टसन बोले थे ऐसा। कौन बोला था? हर्बर्टसन। क्लियर? चलिए ध्यान दीजिए, इकसठ नंबर की ओर चलते हैं। वातावरणवाद का प्रयोग प्रणेता माना जाता है। वातावरणवाद का प्रणेता माना जाता है, किसको माना जाता है? ब्लॉश को, ब्रून्स को, नेपियर को, ली फेब्रिक। बताइए वातावरणवाद का प्रणेता किसको माना जाता है? तो ये जो है बच्चों नेपियर को माना जाता है। ऐसा वातावरणवाद का प्रणेता माना जाता है किसको? नेपियर को। क्लियर? आगे देखिए, ध्यान दीजिए, बासठ नंबर, मानव भूगोल की उप शाखाएं हैं। मानव भूगोल की क्या है? उप शाखाएं हैं। वो कौन है? राजनीतिक भूगोल, आर्थिक भूगोल, सांस्कृतिक भूगोल, ये सभी। बताइए तो बासठ का क्या होगा? बासठ का जो हो जाएगा बच्चों, ये सभी, ये सभी जो है राजनीतिक भूगोल, आर्थिक भूगोल, सांस्कृतिक भूगोल, ये सभी जो है मानव भूगोल की उप शाखाएं हैं। ठीक है, अब देखिए ध्यान दीजिए, आगे चलिए। 63 नंबर, 63 नंबर जो है, मानव को जलवायु, मिट्टी आदि प्राकृतिक दशाओं ने सर्वाधिक प्रभावित किया। मानव को जो है जलवायु, मिट्टी आदि प्राकृतिक दशाओं ने सर्वाधिक प्रभावित किया। किसका कथन है? स्ट्रेबो का, ब्लॉस का, पियरे का, बकल का। बताइए ये जो है बच्चों ये किसका कथन है? 63 नंबर कह रहा है, तो ये जो हो जाएगा बच्चों बकल का कथन है। किसका कथन है ये? बकल का। याद हो गया। चौसठ की ओर चलते हैं। भूगोल की पृथक शाखा के रूप में, भूगोल की पृथक शाखा के रूप में मानव भूगोल के संस्थापक हैं। मानव भूगोल के संस्थापक पूछ रहा है बच्चों, तो ये जो हो जाएगा नेपियर, रेटजेल, ब्लॉश, ब्रुन्स। बताइए कौन? तो चौसठ का जो हो जाएगा बच्चों ये हो जाएगा रेटजेल। क्या होगा? रेटजेल। क्लियर? देखिए आगे चलिए, इसी तरह ध्यान दीजिएगा।
पैंसठ नंबर, पैंसठ नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं बच्चों। ये पैंसठ नंबर जो कह रहा है बच्चों कि इनमें से किसने मनुष्य की प्रत्येक क्रिया पर प्राकृतिक पर्यावरण के प्रभाव को दर्शाने का प्रयास किया? किसने जो है मनुष्य की प्रत्येक क्रिया पर प्राकृतिक पर्यावरण के प्रभाव को दर्शाने का प्रयास किया? डिमोलिन, हम्बोल्ट, ब्लॉस, लीफेब्रे। बताइए पैंसठ का क्या होगा? ये जो हो जाएगा बच्चों इसका डिमोलिन ने ऐसा बोला। कौन बोला? डिमोलिन ने ऐसा बोला। ऐसे प्रभाव को दर्शाने का प्रयास कौन किया? डिमोलिन। क्लियर। आगे देखिए, ध्यान दीजिए छाछठ का। यह किसका कथन है कि, कौन सा, यह किसका कथन है कि पर्यावरण कार्य के प्रकार एवं कार्य की आकृति और अंशतः सामाजिक संगठन को निर्धारित करता है। पर्यावरण के कार्य के प्रकार एवं कार्य की आकृति और अंशतः सामाजिक संगठन को निर्धारित करता है। कौन? नेपियर, लिप्ले, पियरे, ब्रुन्स। कौन बोला? तई तो ये जो हो जाएगा ये लास्ट क्वेश्चन का आंसर होगा बच्चों। लिप्ले ने ऐसा बोला था कि पर्यावरण कार्य के प्रकार एवं कार्य की आकृति को अंशतः सामाजिक संगठन को निर्धारित करता है। कौन बोला था? लिप्ले। ठीक है बच्चों, तो वीडियो अच्छा लगेगा लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, और इसके लिए thanks for watching, thanks for, thank you very much. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में अगले वीडियो के साथ मिलते हैं। Thank you very much.